गाइज मुझे एक बहुत ही कंफ्यूजन भरा कमेंट देखने को मिल रहा था, जिसे सभी रैबिट लवर भाई बहन को देखना बहुत ही जरूरी है। अगर आप एक रैबिट लवर हैं और ऐसी किसी भी परेशानी से बचना चाहते हैं तो इस वीडियो को पूरा जरूर देखें। जैसे कैप्टन स्टुअर्ट, इनका कहना है कि सर मेरी रैबिट ने पहली बार बच्चे दिए और उसने ना ही अपने बाल नोचे और खुद ही अपने बच्चों को खा गई, अब क्या करें, please reply in Sunday comment box और मंडे कमेंट। और द टाइगर बॉय, इनका कहना है कि भाई मुझसे एक लड़का कह रहा था कि मेल रैबिट बेबी बनीज को खा जाता है, क्या भाई रियल में, रिप्लाई मी। तो गाइस आज हम लोग इस वीडियो में यही सब कुछ कंप्लीटली देखने और जानने वाले हैं कि क्या आखिर सच में मां खरगोश अपने बच्चों को जन्म देने के बाद खा जाती है, क्या मेल रैबिट यानी नर खरगोश पैदा हुए सभी बच्चों को खा जाता है या मार देता है। तो गाइस ये वीडियो आप सभी लोगों के लिए बहुत ही इन्फॉर्मेटिव होने वाला है, इसलिए आप लोग जरा भी स्किप ना करें। और खरगोश के खुद के ही बच्चों के खा जाने की क्या है सच्चाई, जाने स्टेप बाय स्टेप पूरा सच। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आर के मौर्य और आप देख रहे हैं RK pet rabbit and animals. दोस्तों आप सभी का हमारे YouTube चैनल पर मेरे दिल से हार्दिक स्वागत है। गाइस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मेरा आप सभी से एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं या पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन प्रेस करके ऑल पर कर लीजिए, जिससे हमारे वीडियो की हर अपडेट आपको सबसे पहले मिलती रहे। क्योंकि गाइज मैं खरगोश से संबंधित वीडियोज ही बनाता हूँ और आपको हमेशा यहाँ खरगोश के बारे में कुछ न कुछ नई जानकारी देखने और सीखने को जरूर मिलेगी। तो चलिए गाइज ज्यादा बातें ना करते हुए सीधा मेन मुद्दे पर आते हैं और आज की वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों मां खरगोश अपने ही बच्चों को जन्म देकर खा जाती है या मेल रैबिट सभी बच्चे को पैदा होने के बाद खा जाते हैं, ये सोचकर आप सभी को बहुत ज़्यादा टेंशन नहीं लेना है। और रही बात बच्चों को खा जाने की, तो आइए जानते हैं कि क्या है सच्चाई। गाइस एक्चुअली में ये बात सच है कि बच्चे देने के बाद माँ खरगोश अपने बच्चों को खा जाती है, बट ऐसा सिर्फ हंड्रेड में दो मादा खरगोश ही करती है, वो भी बहुत ही रेयर कंडीशन में। क्योंकि जब किसी भी मादा खरगोश का मीटिंग बहुत ही कम एज में करा दिया जाता है और वो पूरी तरह से मैच्योर और एडल्ट नहीं हो पाती और खुद ही अपने आप को बच्चा समझती है, तब तब जब वो ऐसे में प्रेग्नेंट हो जाती है, तब जब वो बच्चों को डिलीवर करती है, तब अपने दर्द और तकलीफ की वजह वो बच्चों को ही मान लेती है, जिसकी वजह से वो गुस्से में आकर सभी बच्चों को खा जाती है। और गाइस बहुत सी ऐसी मादा खरगोश भी होती है जो एक अच्छी माँ नहीं होती है, उन्हें बच्चों से कोई भी मतलब या प्यार नहीं होता है, वो कभी भी दर्द और टेंशन में नर्वस होकर बच्चों को खा सकती है। और गाइस रही बात मेल रैबिट के बच्चों के खा जाने की, तो ऐसा सिर्फ एक परसेंट ही रैबिट करते हैं, बट मैंने आज तक अपने किसी भी मेल रैबिट को बच्चे खाते हुए नहीं देखा है। हाँ, लेकिन मीटिंग करने के चक्कर में नर खरगोश बच्चों को जरूर नुकसान पहुंचा ही देता है अगर बच्चे उसके पास होते हैं तब। इसलिए गाइज आप लोग मेल रैबिट को हमेशा प्रेग्नेंट रैबिट से दूर ही रखें। कहने का मतलब है कि आप माँ और बच्चों के साथ भी रखें और अलग अलग भी। और गाइज आपकी मादा खरगोश बच्चों को खा ही जाएगी ऐसा सोचकर आप लोग कभी भी माँ खरगोश या पिता खरगोश को कोई भी तकलीफ और टेंशन ना दें और ना ही कभी खरगोश के नवजात बच्चों को मां से दूर रखें, क्योंकि पहले भी मैंने बताया कि सिर्फ हंड्रेड में टू परसेंट मादा खरगोश ही ऐसा करती हैं। क्योंकि आप सभी को तो पता ही है कि अगर ऐसी हरकतें सभी नर और मादा खरगोश करने लगे तब तो उनकी प्रजाति ही खत्म हो जाएगी, विलुप्त हो जाएगी।
और गाइज आप लोग खुद ही स्क्रीन पर देख पा रहे हैं कि किस तरह से मादा खरगोश अपने बच्चों की केयर कर रही है, उन्हें दूध पिला रही है, बड़े होने तक कैसे उनके साथ रहकर उनका ख्याल रखती है। इसलिए गाइज आप लोग कभी भी जरा भी टेंशन ना लें कि आपकी मादा खरगोश बच्चों को खा जाएगी। और रही बात कि अगर किसी की मादा खरगोश ऐसा करती भी है तब आप दोबारा उसका मीटिंग ही ना करवाएं, जिससे वो ना ही बच्चे देगी और ना ही उनको खा सकेगी। और अगर जाने अनजाने में वो प्रेग्नेंट हो जाती है तब आप डिलीवरी के समय उस पर थोड़ा नजर जरूर रखें, जिससे आप बच्चों को बचा सकें। और गाइज मादा खरगोश बच्चों को किन किन कंडीशन में कब और कैसे खा जाती है, इन सभी टॉपिकों पर मेरे चैनल्स पर कई वीडियोज हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप जाकर देख लीजिए, जिसमें मैंने डिटेल्स में बताने और समझाने की पूरी कोशिश की है। और गाइज वीडियो पसंद आने पर लाइक एवं चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए गाइज मिलते हैं खरगोश से संबंधित किसी और नई समस्या पर बात करते हुए किसी और नई वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद।